10 मार्च 2022 पहला पाठ, एस्तेर का ग्रंथ, अध्याय चार, पद संख्या एक, तीन से पाँच और बारह से चौदह तक। जब मोर्दकै को इन सब बातों का पता चला तो उसने अपने वस्त्र फाड़ टाट ओढ़ा। वह ऊँचे स्वर में विलाप करता हुआ नगर के मुख्य मार्ग से होकर प्रत्येक प्रदेश में जहाँ जहाँ राजा की आज्ञा और आदेश की घोषणा हुई थी वहाँ वहाँ यहूदियों ने शोक मनाया। उन्होंने उपवास, क्रंदन और विलाप किया। उनमें बहुतों ने टाट ओढ़े राख पर शयन किया। जब एस्तेर की दासियों और खोजों ने उसे यह बताया तो वह बहुत दुखी हुई। उसने मोर्दकै को पहनने के वस्त्र भेजे, जिससे वह टाट उतारकर उन्हें पहन ले। परंतु उसने उन्हें पहनना स्वीकार नहीं किया। अब एस्तेर ने हताक नामक एक खोजे को बुलाया, जिसे राजा ने उसकी सेवा में नियुक्त किया था। उसने उसे मोर्दकै के पास भेजा, जिससे वह पता लगाए कि मोर्दकै ऐसा क्यों कर रहा है। मोर्दकै ने यह सुनकर एस्तेर के पास यह उत्तर भिजवाया, यह नहीं सोचो कि राजमहल में रहने के कारण तुम सभी यहूदियों की अपेक्षा अपने प्राण बचा सकोगी। यदि इस समय तुम चुप बैठी रहोगी तो यहूदियों को कहीं न कहीं से मुक्ति और सुरक्षा प्राप्त हो जाएगी, किंतु तुम्हारा और तुम्हारे पितृकुल का विनाश होगा। क्या जाने, शायद इस प्रकार की विपत्ति से हमारी रक्षा करने के लिए तुमको रानी का पद प्राप्त हुआ हो। यह प्रभु की वाणी है। ईश्वर को धन्यवाद। भजन अनुवाक्य, प्रभु जिस दिन मैंने तुझे पुकारा उस दिन तूने मेरी सुनी।
प्रभु जिस दिन मैंने तुझे पुकारा उस दिन तूने मेरी सुनी।
प्रभु मैं सारे हृदय से तुझे धन्यवाद देता हूँ, क्योंकि तूने मेरी सुनी है। मैं स्वर्गदूतों के सामने तेरी स्तुति करता हूँ। मैं तेरे पवित्र मंदिर को दंडवत करता हूँ। अनुवाक्य।
प्रभु जिस दिन मैंने तुझे पुकारा उस दिन तूने मेरी सुनी।
मैं तेरे अपूर्व प्रेम की सत्य प्रतिज्ञा के कारण तेरे नाम का गुणगान करता हूँ। तूने पहले से भी अधिक अपनी सत्य प्रतिज्ञता का यश बढ़ाया है। जिस दिन मैंने तुझे पुकारा, उस दिन तूने मेरी सुनी और मुझे आत्मबल प्रदान किया। अनुवाक्य।
प्रभु, जिस दिन मैंने तुझे पुकारा, उस दिन तूने मेरी सुनी।
तेरा दाहिना हाथ मेरा उद्धार करता है। प्रभु, तेरी सत्य प्रतिज्ञता चिरस्थायी है। अपनी दृष्टि को सुरक्षित रखने की कृपा कर। अनुवाक्य।
प्रभु, जिस दिन मैंने तुझे पुकारा, उस दिन तूने मेरी सुनी।
जय घोष। ऐ मसीहा, तेरी महिमा और स्तुति हो। ऐ मसीहा, तेरी महिमा और स्तुति हो। ईश्वर मेरा हृदय फिर शुद्ध कर, मुक्ति का आनंद मुझे फिर प्रदान करे। अनुवाक्य। ऐ मसीहा, तेरी महिमा और तेरी स्तुति हो।
संत मत्ती द्वारा रचित सुसमाचार अध्याय सात, पद संख्या सात से बारह तक। मांगो और तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढो और तुम्हें मिल जाएगा, खटखटाओ और तुम्हारे लिए खोला जाएगा। क्योंकि जो मांगता है उसे दिया जाता है, जो ढूंढता है उसे मिल जाता है, और जो खटखटाता है उसके लिए खोला जाता है। यदि तुम्हारा पुत्र तुमसे रोटी मांगे तो तुम में से ऐसा कौन है जो उसे पत्थर देगा, अथवा मछली मांगे तो उसे सांप देगा? बुरे होने पर भी यदि तुम लोग अपने बच्चों को सहज ही अच्छी चीज़ें देते हो तो तुम्हारा स्वर्गीय पिता मांगने वालों को अच्छी चीज़ें क्यों नहीं देगा? दूसरों से अपने प्रति जैसा व्यवहार चाहते हो, तुम भी उनके प्रति वैसा ही किया करो। यही संहिता और नबियों की शिक्षा है। यह प्रभु का सुसमाचार है। क्रिस्त की जय।